हेलो फ्रेंड, चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ gajar ka halwa. यहाँ पे देखिए मैं बहुत ही लाल लाल गाजर ली हूँ, इसे मैंने छील के धो लिया है। देखने में बहुत ही स्वादिष्ट गाजर लग रही है। यहाँ मैंने सारे गाजर को रेस ली हूँ। हर बार मैं काट के बनाती हूँ जल्दबाजी में, आज कोई जल्दबाजी नहीं, इसलिए मैं गाजर को घिस के बनाऊँगी। इस तरह का हलवा घिस के भी बनाने पे बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बनता है, इसलिए मैंने सारे गाजर को रेस ली हूँ। ये देखिए सारे गाजर को मैंने घिस लिया है। बहुत ही प्यारा कलर है इसका, बहुत ही मीठी गाजर है। ठंडी में ऐसा ही गाजर मिलता है, इसका हलवा बनाने बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप भी ज़रूर इस तरह का gajarka halwa बनाएं। ये देखिए मैंने तीन पाव दूध ली हूँ, इसे मैंने पकने के लिए पहले ही रख दिया है ताकि दूध मेरा आधा हो जाए और गाढ़ा हो जाए, ताकि हलवे में डालने पे गाजर के साथ पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ऐसे गाजर के साथ दूध पकाते हैं तो बहुत ज़्यादा समय लग जाता है हलवा बनने बनने में। यहाँ देखिए दूध मेरी लगभग गाढ़ी हो गई है। यहाँ मैंने गैस को बंद कर दिया है और मैं कढ़ाई में चार चम्मच घी डाली हूँ, देसी घी। और इसमें मैं ड्राई फ्रूट डाल दी हूँ, काजू बादाम, इसे मैं हल्का फ्राई कर ले रही हूँ। यहाँ पे मैं लौंग और इलायची डाल दी हूँ घी में, और इसका स्वाद घी में आने देते हैं थोड़ी देर, इसलिए मैं छोड़ दिया है। अब मैं ऊपर से एक चम्मच और घी डाल दी हूँ। अब यहाँ पे मैं सारी गाजर रेसी हुई इसे मैं ऐड कर दूँगी और घी के साथ इसे मिक्स करके ढक दूँगी और इसे पकने दूँगी। इसे ढक देते हैं। चलिए अब मैं चेक कर रही हूँ। देखिए यहाँ पे ढक्कन मैंने हटा दिया है, गाजर अपना पानी छोड़ दी है। अब मैं इसे मिक्स कर ले रही हूँ। कितना अच्छा और कितना प्यारा कलर आया है। यहाँ मैं चीनी ऐड कर दे रही हूँ गाजर में। दो सौ ग्राम चीनी है मेरी, एक कटोरी। अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है इसमें। चीनी भी अपना पानी छोड़ देगी। यहीं पे मैं जो गाढ़ा की हूँ दूध वो भी यहीं पे ऐड कर दूँगी, दूध को भी। और चीनी और दूध को एक साथ ही पका लूँगी अच्छे से, ताकि समय ज़्यादा ना लगे और हलवा जल्दी पक जाए।
दूध को इसी में मिक्स कर दूँगी और ढक के इसे पकाने, पकने दूँगी। ये मैंने ढक दिया है और इसे पकने दे रहे हैं। चलिए मैं फिर से खोल रही हूँ ढक्कन को और चेक कर रही हूँ हलवा। यहाँ पे देखिए दूध अभी पूरी तरह नहीं सूखा है। इसे अच्छे से चला देना, बीच बीच में चलाना भी ज़रूरी है, नहीं तो हलवा नीचे लग जाएगा, जलने का डर रहता है। चलिए अभी बहुत दूध है इसलिए मैं इसे वापस से ढक के पका रही हूँ। अब मैं फिर से ढक्कन हटा दी। देखिए हलवा में दूध पूरा सूख लिया है। यहाँ मैंने फ्रेश मलाई ऐड कर दिया है। फ्रेश मलाई ऐड करने से हलवा का स्वाद और भी बढ़ जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे फ्रेश मलाई ऐड कर दिया है। इससे हलवा में स्वाद में और भी, खाने में और भी स्वादिष्ट लगता है। देखिए सारा मलाई हलवा में मिक्स हो गई है और हलवा भी एकदम अच्छे से पक के तैयार हो गया, सारा पानी भी सोख लिया है। अब मैं ये बचा हुआ घी यहीं पे ऐड कर दे रही हूँ और हलवा में इसे मिक्स कर लूँगी अच्छे से, जिससे इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा और हलवे में चमक भी आ जाएगी। अब मैं इसे सर्व कर ले रही हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बन के तैयार है। आप भी ज़रूर इस तरह के हलवा बना के सर्दियों में खाएं। मैंने ड्राई फ्रूट से गार्निश कर दिया है। बहुत ही स्वादिष्ट लग रही है हलवा, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लग रहा है और देखने में भी बहुत स्वादिष्ट लग रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नए वीडियो में। नमस्कार।